Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो RBSE की हिंदी व्याकरण के अंतर्गत आज हमारा टॉपिक रहेगा मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ। तो ये चैप्टर जो है वो थोड़ा बड़ा है, क्योंकि जितने भी RBSE में नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक में जितने भी मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो सभी करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एग्जामिनर कहीं से भी आपको दे सकता है और आपको इनकी इम्पोर्टेंस जो है वो तो आपको एग्जाम टाइम में पता लगेगी कि हमने बहुत ही अच्छी बुक से पढ़ाई की है और हमारा सिलेक्शन हुआ है। तो आप किसी भी कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं जहाँ हिंदी व्याकरण आपकी पूछी जा रही है RBSE के किसी भी एग्जाम में, तो वहाँ पर आपको ये बुक्स जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट देंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मुहावरे और लोकोक्तियाँ। सबसे पहले हम इनके अर्थ को जानेंगे, क्योंकि कई बार एग्जामिनर जो है वह मुहावरे और लोकोक्तियों के अर्थ से संबंधित प्रश्न जो है वो डाल देता है। चलिए तो देखिए यहाँ से देखते हैं कि अंतर क्या होता है मुहावरे और लोकोक्तियों में। मुहावरा क्या होता है? वाक्यांश होता है, वाक्य का अंश होता है, यानी पूरा नहीं होता है, जबकि लोकोक्ति अपने आप में पूर्ण होती है। लोकोक्ति क्या होती है? वो अपने आप में पूर्ण होती है। लोकोक्ति का अर्थ होता है कहावतें, जो कि लोगों के द्वारा जहाँ का जैसा समाज होता है वहाँ पर जैसी धारणाएं बनती चली जाती हैं तो लोग जो है वो अपने अपने व्यूज देते हैं इस तरीके से, मुहावरे के तरीके से। लेकिन वो मुहावरे नहीं होते हैं, वो क्या होती हैं? लोकोक्ति होती हैं। लेकिन ये क्या होता है? ये एक वाक्यांश होता है, इसका अर्थ जो है वो क्या प्रभावी बनाता है। तो लोकोक्ति जो होती है उसका अर्थ भी प्रभावी बनाता है, लेकिन मुहावरा जो है वो अपने आप में पूरा नहीं होता है, जबकि लोकोक्ति पूरी होती है। मुहावरे जो हैं उनमें लिंग, वचन, काल आदि के अनुसार कुछ परिवर्तन आ जाता है, लेकिन लोकोक्ति में ऐसा नहीं होता है। मुहावरे भाषा की लाक्षणिकता को दर्शाते हैं, जबकि लोकोक्तियां जो हैं वो समाज के भाषाई इतिहास को अभिव्यक्त करते हैं। जैसा कि हम कहते हैं कि हमारी नानी जो है वो ये कहावत बोलती थी या वो कहावत बोलती थी, तो वो क्या होती है? लोकोक्तियां होती हैं। लेकिन मुहावरे जो होते हैं वो उस जगह की भाषा जो होती है उसके जो लक्षण होते हैं उनको दर्शाते हैं। मुहा अब देखिए एक और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात, मुहावरे के अंत में साधारणतया क्रिया सूचक शब्द करना, होना आदि प्रयुक्त होते हैं, जबकि लोकोक्ति में ऐसा नहीं होता है। तो आपके पास चार ऑप्शन दिए जाते हैं एग्जाम में, आपसे पूछा जाता है कि इनमें से मुहावरा कौन सा नहीं है, तो उन तीन ऑप्शन में आपको करना, होना ऐसे शब्द जो है वो मिलेंगे, यानी अंत में ना आपको मिलेगा तो वो होंगे मुहावरे, और जो नहीं मिलेगा तो वो होगी लोकोक्तियां। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है, 99% ही ऐसा होता है। एक परसेंट इस टाइम एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन डाल रहे हैं कि लोकोक्ति के अंदर भी आपको ना देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कुछ खास लोकोक्ति ऐसी होती हैं, सभी लोकोक्तियां ऐसी नहीं होती हैं जिनके अंत में आपको करना, होना, क्रियासूचक जैसे शब्द मिले। मुहावरों में मोस्टली यही होता है कि आपको क्रियासूचक शब्द करना, होना, खाना, भरना, इस तरीके के आपको क्या मिलेंगे, क्रियासूचक शब्द मिलेंगे, यानी अंत में ना आपको मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज को भी आपको माइंड में रखना है। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं मुहावरे की। तो हमने अर्थ को जाना, अंतर को जाना, यहाँ से भी प्रश्न आते हैं। फर्स्ट है अंक भरना। अंक भरने का अर्थ है स्नेहपूर्ण गले मिलना। अब देखिए एक और है जो मैं आपको बताना चाहूंगी कि मुहावरे जो भी होते हैं उनका अर्थ जो है वो वैसा का वैसा नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कि अंगारे उगलना, तो अब कोई भी इंसान जो है वो मुंह से अंगारा तो नहीं उगल पाएगा, ठीक है। तो इसका अर्थ जो है वो यह नहीं होगा, ये शब्द आपको इसके अर्थ में नहीं मिलेंगे। अब देखिए क्रोध में कटु वचन कहना, इसका अर्थ तो यह हुआ। तो इसी तरीके से मुहावरे होते हैं, जो भी मुहावरा वाक्य का अंश जो होता है उसका अर्थ जो होता है वो क्या होता है, उनके एग्जाम्पल को दर्शाता है, यानी कि इस तरीके का होना। अंक भरना क्या हुआ, स्नेह पूर्वक गले मिलना। अंग अंग ढीला होना, कई बार कह देते हैं कि आज तो हमारा अंग अंग ही ढीला हो गया, यानी वो इंसान थक गया है इसलिए वो ऐसा कह रहा है। अंग अंग ढीला होना, क्योंकि इंसान का अंग अंग तो ढीला नहीं हो सकता, आज ढीला है और कल फिर टाइट हो जाए ऐसा नहीं होता है, ठीक है, यानी बहुत थक जाना। अंगारे उगलना, अब कोई मुंह से अंगारे तो नहीं उगलेगा, ठीक है, मुंह के अंदर अंगारे तो नहीं होते हैं। तो जब वो किसी को क्रोध आता है और वो कटु वचन बोलता है तब कहते हैं कि वह तो अंगारे उगल रहा है, अंगारे उगलना। अब देखिए आप इन चीजों को ध्यान रखिए, अंत में ना ना क्रिया सूचक शब्द जो है वो आ रहे हैं। अंधा बनना, जानते हुए भी ध्यान ना देना। जब किसी चीज को हम जानकर भी अनजान बन रहे हैं तो हम क्या है, उस चीज के प्रति अंधे हैं, यानी हमें ये नहीं है कि हमें दिखाई नहीं दे रहा है, हम उस चीज को क्या कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे हैं, तब कहते हैं कि अंधा बन रहा है क्या। अंधे की लाठी होना एकमात्र सहारा, तो अंधे की लाठी जो है वो उसकी खुद की लाठी तो है ही, लेकिन यदि उसका एक पुत्र है और वो उसका सहारा बना हुआ है तो क्या कहते हैं, अंधे की लाठी होना, या वो, वो पुत्र जो है वो वो क्या है, लाठी के ही समान है। अंधेर खाता होना यानी सही हिसाब ना होना। जब कोई भी हिसाब किताब गड़बड़ होती है हिसाब किताब में तो क्या कहते हैं, अंधेर खाता होना। अक्ल का दुश्मन होना यानी मूर्ख होना, कि वह तो अक्ल का ही दुश्मन है यानी बहुत मूर्ख है। अक्ल के घोड़े दौड़ाना, तो अक्ल में घोड़े तो नहीं दौड़ते हैं, तो इसका मतलब है कि बहुत सारी चीजों को सोचना, विचारना, केवल कल्पनाएं करना, ये क्या है, अक्ल के घोड़े दौड़ाना। तो अगर आप मुहावरों को सेंटेंस में प्रयोग करेंगे तो आपको आपका उत्तर जो है वह भी मिल जाएगा। नेक्स्ट है अक्ल के पीछे लठ लिए घूमना, यानी बुद्धि विरुद्ध कार्य करना, बुद्धि के विपरीत कार्य करना किसका है? अक्ल के पीछे लठ लिए घूमना। अगर मगर करना, अब किसी इंसान का काम करने का जब मन नहीं करता है तो वो क्या करता है? बहाने लगाता है, तो मुहावरा बनता है अगर मगर करना। वो कहता है कि अगर मगर ऐसा वैसा, तो वो क्या है? बहाने मार रहा है। अड़ियल टट्टू होना यानी जिद्दी होना, जबरदस्ती उस कार्य के लिए जिदना यानी वहां पर अड़ जाना, तो क्या है? अड़ियल टट्टू होना। अपना उल्लू सीधा करना, जब कोई इंसान बहुत ज्यादा स्वार्थी होता है और अपना स्वार्थ सिद्ध करता है तो कहते हैं कि वह तो केवल अपना ही उल्लू सीधा करता है। नेक्स्ट है अपना सा मुंह लेकर रह जाना। जब किसी इंसान का कार्य जो है वह पूरा नहीं हो पाए या वह शर्मिंदा हो किसी वजह से या लज्जित हो जाए तो उसका मुंह जो है वो छोटा सा रह जाता है, तो क्या करता है वह वह अपना सा मुंह लेकर रह जाता है। किसी अकृत कार्य के कारण लज्जित होना, यानी किसी गलत कार्य के लिए वो शर्मिंदा है, लज्जित है, तो अपना सा मुंह लेकर वह खड़ा है। अपनी खिचड़ी अलग पकाना, साथ मिलकर ना खाना। अब खिचड़ी पकाने का अर्थ ही यह होता है कि सामूहिक रूप से बैठकर भोजन किया जाएगा, लेकिन अपनी खिचड़ी जब अलग पक रही है, अलग पकाना, इसका अर्थ है कि साथ मिलकर ना रहना, अलग रहना। अपने तक रखना, जब हम किसी को कोई बहुत ही पर्सनल बात बताते हैं तो उससे ये कहते हैं कि इस बात को अपने तक ही रखना, तो इसका अर्थ क्या है कि किसी दूसरे को नहीं कहना है। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना, तो अगर एक इंसान जो है वह खुद का नुकसान बार-बार किए जा रहा है तो उसके लिए कह देते हैं कि आप तो हमेशा ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हो, तो रियल में तो अपने पैरों पर यदि वह कुल्हाड़ी मारता तो उसका पैर जो है वह नहीं रहता। तो क्या कर रहा है वो? अपना नुकसान कर रहा है, इसीलिए कहा गया कि वह तो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहा है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू होना, तो जब कोई अपनी खुद की प्रशंसा खुद ही करता है, यानी अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना कि खुद ही अपनी प्रशंसा किए जा रहा है। आंखें खुलना, सजग या सावधान होना, तो इसको सेंटेंस में आप प्रयुक्त करके देखें, आपको इसका आंसर मिल जाएगा। आंखें खुलना यानी कि अब तो मुझे ये चीज़ समझ में आ गई है और अगले टाइम से मैं बिल्कुल सावधान हो जाऊंगा, अब मेरी आंखें खुल चुकी हैं। तो क्या हुआ? सजग या सावधान होना। आंखें चार होना, आमना सामना होना। आंखें तो दो ही होती हैं, लेकिन ये चार कब कैसे हो जाती हैं? जब दो व्यक्तियों का या दो पार्टियों का आमना सामना हो जाता है तो कहते हैं कि आंखें चार होना। नेक्स्ट देखिए।
आँखें चुराना यानी कि नजर बचाना। जब कोई इंसान जो है वह किसी को फेस ना कर पाए तो वो अपनी आँखें चुराता है, यानी वहाँ से नजर बचाकर भागता है, तो उसे कहते हैं आँखें चुराना। आँच न आने देना, जरा भी कष्ट न आने देना। जब कोई व्यक्ति जो है वह आँच न आने देना यानी किस कोई भी कष्ट जो है जब वो नहीं आने दे रहा है तो यानी कि आँच न आने देना। ये वही बात हो गई है जिस तरीके से हमने अंगारे उगलना वाली बात कही थी। आँच न आने देना यानी जरा सा भी कष्ट न आने देना। आँखों में खून उतरना, अब कहते हैं कि उसके पिताजी की तो आँखों में खून ही उतर आया था जब उसने अपने बेटे को पढ़ने की बजाय खेलते हुए देखा। तो क्या हुआ, अत्यधिक क्रोध करना यानी वो बहुत ज्यादा क्रोधित थे। उन्होंने कहा था कि आप पढ़ना, लेकिन वो पढ़ने के बजाय उसको खेलता हुआ दिखाई दिया, तो उनकी आँखों में तो खून सा ही उतर आया। इसका अर्थ क्या था कि अत्यधिक क्रोध करना। यानी मुहावरे जो भी होते हैं तो उनका मीनिंग वो नहीं होता है जो मुहावरे हैं, यानी आँखों में खून उतरना। अब आँखों में खून तो उतरता नहीं है, यानी बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया, इसीलिए कहा गया है। आँखों में धूल झोंकना यानी धोखा देना, उसने तो मेरी आँखों में धूल ही झोंक दिया। ऐसे सेंटेंस बनाने पर आपको आपका उत्तर मिल गया क्योंकि उसने धोखा दे दिया था। आँखों का तारा, अब आँखों का तारा यानी अत्यंत प्यारा, जब बहुत ज्यादा प्रिय हो कोई वस्तु या कोई इंसान तो क्या है, सॉरी, आँखों का तारा जो है वो किसी मनुष्य के लिए ही प्रयुक्त होगा। आँखों का तारा यानी अत्यंत प्यारा। आँखें बिछाना, प्रेम पूर्वक स्वागत करना, यानी हमने तो तुम्हारे लिए अपनी आँखें जो है वो बिछाई हुई थी, फिर भी आप नहीं आए, तो उसका अर्थ क्या है, आँखें तो नहीं बिछ सकती हैं, लेकिन हमने क्या किया था, प्रेम पूर्वक स्वागत किया था। आँखों पर पर्दा पड़ना, भले बुरे की परख ना होना, कि उनकी तो आँखों पर क्या है, पर्दा पड़ गया या फिर पट्टी लग गई। आँखों पर पट्टी लगना, पर्दा पड़ना, यानी उन्हें तो अब भले बुरे की समझ ही नहीं है। आँच न आने देना, तो ये तो दोबारा से ही आया है, जरा भी कष्ट न आने देना। आंचल पसारना, तो आंचल जो है वो कब पसारा जाता है, जब हम भगवान से प्रार्थना करते हैं तो हम अपने आंचल जो है उसे पसारते हैं और उनसे क्या करते हैं, प्रे करते हैं, प्रार्थना करते हैं। आँसू पोंछना, आँसू पोंछना का अर्थ है धीरज व ढांढस बंधाना, कि उसने तो जिस वक्त जरूरत थी उस वक्त उनके आँखों के आँसू जो है वो पोंछे थे। तो इसका मतलब यह नहीं है कि केवल आँसू ही पोंछे थे, इसका अर्थ है कि धीरज और ढांढस भी बंधाया था। आंधी के आम होना, अब आंधी के आम होना का अर्थ क्या है कि आंधी जब चलती है तो यदि आम अपने आप गिर जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, वो इतने ज़्यादा महँगे नहीं होते हैं जब वो पेड़ पर लगे रहते हैं। यानी जब लिमिट से ज़्यादा आम से आम जो है वो गिर जाएँ आंधी के वक्त तो वो सस्ते दामों पर बिकने लग जाते हैं। तो आंधी के आम होना, इसका अर्थ है सस्ती चीजें। नेक्स्ट है आकाश के तारे तोड़ना। अब आकाश से तो कोई भी तारे नहीं तोड़ सकता है। असंभव कार्य को अंजाम देना कि तुमने तो आकाश के तारे तक तोड़ डाले, यानी कि जो कार्य नहीं हो सकता था उसको भी आपने कर डाला। आईने में मुंह देखना कि तुम अपनी आईने में मुंह देखो, ऐसा कह देते हैं कि अपनी योग्यता की जांच कर लेना। आग बबूला होना, तो ये उसी तरीके से है कि आंखों से खून निकलना, आग बबूला होना, अत्यधिक क्रोध करना। आग में घी डालना कि एक तो आग लग रही हो और उसमें घी और डाल दो तो आग क्या होगी, और ज्यादा तेज हो जाएगी। कि क्रोध को बढ़ाने का कार्य करना, पहले ही क्रोध आ रहा था तो उसमें क्या किया, घी और डाल दिया। तो रियल का घी नहीं डाला जाता है, यानी एक दो बातें और बता दी जिससे कि क्रोध बढ़ गया। आटे दाल का भाव मालूम होना, जीवन के यथार्थ को जानना, यानी कि अब हमें तो आटे दाल का भाव ही मालूम हो गया है, हमें जीवन की जो सच्चाई है वही पता चल गई है। आग लगने पर कुआं खोदना, मुसीबत के समय उपाय खोजना, क्योंकि जब आग लगती है तो क्या होता है, कुआं खोदकर उसमें क्या बच सकते हैं। तो क्या किया, मुसीबत के समय क्या किया, योजना आई, उपाय खोजा। तो आग लगने पर कुआं खोदना का अर्थ है मुसीबत के समय उपाय खोजना। आड़े आना, यानी वो तो हमेशा ही मेरे आड़े आ जाता है, यानी बाधक बन जाता है। आकाश टूटना, अचानक बड़ी विपत्ति आना। कई बार कह देते हैं कि मेरे तो आकाश, हमारे तो सर पर आकाश ही टूट गया, आसमान ही टूट गया। तो इसका अर्थ आसमान टूटना नहीं बल्कि बहुत बड़ी ही दुविधा या विपत्ति आ गई है, इसीलिए ये मुहावरा जो है वो बोला गया है, आकाश टूटना, अचानक बड़ी विपत्ति आना। आपे से बाहर होना, यानी अब तो वह आपे से ही बाहर हो गया है, वश में न रह पाना। आसमान सिर पर उठाना, तो ये तो आपको पता ही होगा क्योंकि अक्सर जो मम्मी होती हैं वो यही कहती हैं कि इन सब बच्चों ने तो मिलकर आसमान सिर पर ही उठा लिया है, यानी अत्यधिक शोर करना। आठ आठ आंसू रोना, बुरी तरह रोना या पछताना। आस्तीन का सांप होना, आस्तीन का सांप मतलब कि जो बहुत बुरा मित्र निकले, ठीक है, जो पीछे से वार करे, तो क्या है वो आस्तीन का सांप ही है। इति श्री होना, अब इति का अर्थ हमें पता है, इति का अर्थ होता है अंत, ठीक है, तो अंत या समाप्त होना।
तो मुहावरा, मुहावरे का जो वाक्यांश है वह है इति श्री होना। इसको आपको विशेष तौर पर याद रखना है क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, तो आप याद रखिएगा, ठीक है। होना शब्द से तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह मुहावरा है जो कि 99% हो सकता है, और इति श्री इनको टुकड़े करके आपको ध्यान में रखना है कि अंत या समाप्त होना। इधर उधर की हाँकना, व्यर्थ की बातें करना। नेक्स्ट है ईंट का जवाब पत्थर से देना, यानी ईंट, ईंट का जवाब अगर पत्थर से देंगे, यानी ईंट तो हल्की है लेकिन उससे भी भारी क्या है, पत्थर। तो अब हमने आसान सा जवाब नहीं दिया, हमने तो उस प्रश्न का करारा जवाब दिया। ईंट का जवाब पत्थर से देना। ईंट से ईंट बजाना, यानी इधर भी ईंट है इधर भी ईंट है और आपस में लड़ाई हो बज रही है वो, ठीक है, लड़ाई। तो इसका अर्थ क्या है कि बड़ा मुकाबला हो रहा है। अब रियल की ईंट और ईंट तो नहीं बज रही है, यानी एक पक्ष और दूसरे पक्ष दोनों में ही कड़ा मुकाबला करना। ईद का चांद होना, अब कह देते हैं कि आप तो बड़े ही ईद के चांद हो, यानी रोज तो दिखते नहीं हो, जैसे ईद का चांद जो है वो एक बार दिखता है, वैसे ही आप बहुत दिनों बाद दिखे हो, इस तरीके से कह देते हैं ईद का चांद होना। इशारों पर नचाना, अब इस मुहावरे का अर्थ तो सभी जानते हैं कि किसी को अपनी इच्छा अनुसार चलाना। उंगली उठाना, उंगली उठाने का अर्थ है कि जब उंगली उठा दी जाती है कि हाँ इस व्यक्ति ने ऐसा किया, इस व्यक्ति व्यक्ति ने वैसा किया, तो हम क्या कर रहे हैं, उंगली उठा रहे हैं उसके ऊपर, उसके ऊपर आरोप लगा रहे हैं। उगल देना, सारा भेद प्रकट कर देना। कह देते हैं कि इतनी सारी मेरी बातों को तुम उसके सामने उगल मत देना, मतलब मेरी जो भी व्यक्तिगत बातें हैं उसको बता मत देना। और जब उगल देना तो अर्थ क्या हुआ, सारा भेद ही प्रकट कर देना। उंगली पर नचाना, तो वही इशारों पर नचाना, किसी अन्य के इशारे पर चलना। उंगली पर, सॉरी देखिए, उंगली पर नाचना, उंगली पर नचाना नहीं, उंगली पर नाचना, यानी कि वह तो उसकी उंगली पर ही नाचता है, उसके इशारे पर ही चलता है। नेक्स्ट देखिए 53, उड़ता तीर झेलना, अनावश्यक विपत्ति मोल लेना, यानी उड़ता तीर और वो भी झेल लिया, इसका मतलब क्या है, अनावश्यक विपत्ति मोल लेना। उड़ती चिड़िया पहचानना, जो उड़ती चिड़िया को ही पहचान ले, इसका मतलब वो बहुत तेज है, थोड़े इशारे में ही सब कुछ समझ लेना। 19-20 का फर्क होना, यानी 19 और 20 में एक अंक का ही अंतर है, मामूली अंतर होना। उल्टी गंगा बहना, यानी कि जो भी कहते हैं कि जैसे गंगा बह रही है उसी तरीके से तुम अपने संस्कारों रीति रिवाज के अकॉर्डिंग बहो, लेकिन जब किसी की उल्टी गंगा बहा रहा हो कोई तो कहेंगे कि रीति विरुद्ध कार्य करना। उल्लू बनाना, उसने तो मुझे उल्लू ही बना दिया, यानी मूर्ख बनाना। चलिए ये तो कुछ इंपॉर्टेंट मुहावरे थे। अब हैं अन्य मुहावरे। एक आंख से देखना, समदृष्टि या समभाव होना। अब देखिए एक आंख से देखना, अब कोई एक आंख से देखने का मतलब क्या है कि सभी को समान दृष्टि से देखना, सभी को बराबरी के नजरिए से देखना। एड़ी चोटी का जोर लगाना। अब यदि आप अपने पैरों की एड़ी को बहुत टाइट से दबाएंगे और कार्य करेंगे तो मतलब बहुत कोशिश करना, इसका मतलब क्या है, बहुत प्रयास करना। एक ही थाली के चट्टे बट्टे होना, तो क्या है, समान प्रवृत्ति के होना, यानी कि सभी लोग एक जैसे ही हैं। ठीक है, जैसे एक गलत काम कर रहा है मतलब ये सभी एक थाली के चट्टे बट्टे हैं, एक घर परिवार के हैं और ये एक जैसे ही गलत कार्य करते हैं या एक जैसे ही सही कार्य करते हैं, तो कह देते हैं कि ये तो एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, यानी समान प्रवृत्ति के हैं। एक लाठी से हाँकना। अब एक लाठी से हाँकने का अर्थ क्या है कि सबके साथ एक जैसा बिहेव करना। ऋण उतारना यानी कि कर्ज अदा करना, ऋण उतारने का अर्थ है कर्ज अदा करना। नेक्स्ट है ऋण मढ़कर जाना, अपना कर्ज किसी अन्य पर अन्य पर डालना। तो ऋण का अर्थ है कर्ज, और कर्ज को यदि हम मढ़ दें यानी कि किसी और के ऊपर डाल दिया। एक और एक ग्यारह होना। अब एक और एक तो क्या होते हैं, दो भी होते हैं, ग्यारह भी होते हैं, तो यहाँ पर तो एक और एक ज्यादा हो रहे हैं, ग्यारह हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है, एक ग्रुप या संगठन में शक्ति होना। उल्टी पट्टी पढ़ाना, गलत शिक्षा देना। कहते हैं कि उसने तो उसे पूरी ही उल्टी पट्टी पढ़ा रखी है, यानी कि गलत ही उसको शिक्षा दी है। उल्टी माला फेरना, यानी जब हम माला सीधी फेरते हैं तो क्या है, हित सोच रहे हैं, और जब उल्टी फेरने लगे यानी कि उसका अहित सोच रहे हैं। ओखली में सिर देना यानी जानबूझकर विपत्ति मोल लेना। औने पौने करना, औने पौने करना का अर्थ है देखिए कम लाभ या कम कीमत में बेच देना। कच्चा चिट्ठा खोलना, वही कि उसकी जो भी बातें हैं उनको बता देना, रहस्य बताना। कमर कसना, इसका अर्थ है तैयार होना। नेक्स्ट है कलेजा ठंडा होना, मन को शांति मिलना। कह देते हैं कि अब तो मेरा सारा कार्य ही हो गया, अब तो मेरा कलेजा ठंडा ही हो गया, या फिर दूसरे का ये नुकसान हो गया तो अब मेरा कलेजा ठंडा हो गया, यानी कि मन को शांति मिलना। कागजी घोड़े दौड़ाना, तो कागजी घोड़े तो नहीं दौड़ते हैं, और यदि वो दौड़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि काल्पनिक चीजों के बारे में सोचना, ठीक है, केवल कागजी कार्रवाई करना। तो इसका अर्थ जो है वो इस तरीके से होना चाहिए कि कागजी घोड़े दौड़ाना यानी कि कल्पनाओं में बहना। काठ का उल्लू होना, काठ यानी कि लकड़ी और उसका क्या होना, उल्लू होना, यानी कि महामूर्ख होना।
नेक्स्ट है कान खड़े होना। कान कब खड़े होते हैं? जब हम किसी चीज के लिए सचेत हो जाते हैं, चौकन्ने हो जाते हैं, तो क्या हो जाते हैं? कान खड़े होना यानी चौकन्ना होना। कान पकड़ना यानी कहते हैं कि टीचर अपने स्टूडेंट से कहती है कि अब अपने कान पकड़ो, यानी अपनी गलती को स्वीकार करो। कान पकड़ना, गलती स्वीकार करना। कान में तेल डालकर बैठना, तो इसका अर्थ है कि कोई भी बात जो है उसको क्या कर दिया है? अनसुना कर दिया है। क्रोध काफूर होना, काफूर का मतलब है कि वो चीज हट जाना यानी गायब हो जाना, गुस्सा गायब होना। काल कवलित होना यानी कि मर जाना। काल का मतलब क्या है कि उसकी क्या हो गई? मौत हो गई, तो काल कवलित यानी मर जाना। तो अब जो भी इम्पोर्टेंस मुहावरे हैं इनको आपको याद रखिएगा। किताबी कीड़ा होना, कह देते हैं जब वो पूरे दिन ही पढ़ाई करता रहता है तो कहते हैं कि वो तो किताबी कीड़ा ही बन गया, हर समय पढ़ने में लगे रहना। कूच करना यानी कि अब हमारी सेना जो है वो कूच करेगी, ऐसा आपने सुना भी होगा, यानी वहां से चलना, चले जाना। कोढ़ में खाज होना, कि पहले से ही कोढ़ था और उसमें खाज और हो गई, यानी दुख में और भी दुख हो गया। कमर कसना, किसी कार्य के लिए क्या हो जाना? रेडी हो जाना। अब कमर कसनी चाहिए, यानी अब हमें अपने कार्य के लिए बिल्कुल रेडी हो जाना चाहिए। कलेजा मुंह को आना, इसका अर्थ है कि घबरा जाना। नेक्स्ट है कान का कच्चा होना, जल्दी किसी के बहकावे में आना। और जब कोई इंसान जो है वो अपने विवेक का इस्तेमाल नहीं करता है और किसी की सुनी हुई बातों पर विश्वास कर लेता है तो कहते हैं कि वह तो कान का ही कच्चा है, जल्दी से किसी के बहकावे में आ जाता है। कान भरना, चुगली करना। कान भरने का अर्थ है कि चुगली करना। कोलू का बैल होना, जिस तरीके से कोलू का बैल बहुत ज्यादा कार्य करता है, इस तरीके से इसका अर्थ है कि निरंतर काम में जुटे रहना, कि मैं तो क्या हूँ, कोलू का ही बैल बन गया हूँ, यानी निरंतर ही कार्य करे जा रहा हूँ। कौड़ी के मोल बेचना, यानी बहुत ही सस्ता चीज, जो, जो, जो भी चीज है वो बहुत ही सस्ते दाम पर बेच दी, यानी कौड़ी के भाव ही बेचना, अत्यंत सस्ता होना। कान पर जूं तक ना रहना, कि इतनी सारी बातें हो गई लेकिन उसके कान पर तो जूं तक नहीं रहेंगी। अर्थ क्या है? कोई असर ही नहीं पड़ना। कंधे से कंधा मिलाना, इसका अर्थ है कि साथ देना। कन्नी काटना, यानी कि वहां से आंख बचाकर निकलना। कान कतरना, कान कतरना का क्या है? छोटे बच्चे को ही बोल देते हैं कि बड़े होकर ये क्या करेगा, ये तो कान ही कतर लेगा, यानी कि ये बहुत चतुर बनेगा, चतुराई दिखाना। कलेजे का टुकड़ा होना, बहुत ज्यादा प्रिय होना।
कान खोलना, अब देखिए कान कतरना, कन्नी काटना, कान भरना, कान खोलना, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि एक जैसे ही दिखाई देते हैं। कान खोलना यानी कि सावधान करना। कुएं में भांग पड़ना यानी कुएं में भांग पड़ गया यानी कि वहां से जो भी जल भरेगा तो सब एक जैसे ही हो जाएंगे, तो सबकी मति भ्रष्ट होना। कुएं में भांग पड़ना, सबकी मति भ्रष्ट होना। तो देखिए इनको थोड़ा सा याद रखिए आप। कान भरना यानी चुगली करना, कन्नी काटना आंख बचाकर निकलना, कान कतरना चतुराई दिखाना, कान खोलना सावधान करना। नेक्स्ट है कीचड़ उछालना, इसका अर्थ है कि अपमानित या बेइज्जत करना। कीचड़ उछालने का अर्थ है अपमानित या बेइज्जती करना। कतर ब्योंत करना, काट छांट करना। नेक्स्ट है कफन की कौड़ी न होना यानी कि बहुत ज्यादा गरीब होना। कब्र में पांव लटकना, कब्र में पांव लटकना का मतलब है कि जब कोई वृद्ध हो जाता है तो उसके लिए कहते हैं कि वो तो बहुत मृत्यु के ही निकट है, तो मुहावरा है कब्र में पांव लटकना, मृत्यु के निकट होना। कमर कसना, तो ये हमने देखा तैयार होना। कान भर जाना, अब देखिए दोबारा से एक और आया है कान भर जाना यानी सुनते सुनते जब कान पक जाएं, सुनते सुनते वही बात वही बात बार बार अगर कानों में आए तो क्या कह, कहते हैं कि हमारे तो कान ही भर गए, सुनते सुनते पक जाना। काम निकालना यानी अपना मतलब पूरा करना। तो आज हम यहीं तक करेंगे, अभी मुहावरे आपके बाकी हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.